हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर है आपकी स्क्रीन के ऊपर जो नजर आ रहा है यह मेरा व्हाट्सएप नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नजर आ रही है, कंप्लीट स्क्वायर शेप इनकी हथेली की, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मीडियम साइज फिंगर्स हैं। फिंगर्स के ऊपर कुछ सीधी खड़ी रेखाएं मौजूद हैं, आपको दिखाना चाहूंगा। कुछ इस तरह की सीधी खड़ी रेखाएं यहाँ पर आपको क्लियरली नजर आ रही होंगी। ऐसी रेखाओं का होना काफी पॉजिटिव माना जाता है। ऐसे नेटिव बहुत ही मिलनसार स्वभाव के होते हैं, दूसरों के साथ बहुत ही अच्छे से पेश आने वाली नेचर इनकी रहती है। और अगर हम लंबाई की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी गुरु फिंगर और इनकी सूर्य फिंगर, इन दोनों की लंबाई में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, दोनों लगभग एक समान नजर आ रही हैं, जिसकी वजह से ऐसे नेटिव की जो नेचर है काफी क्रिएटिव होती है, काफी आर्टिस्टिक क्वालिटीज भी रहती हैं। साथ ही साथ बृहस्पति फिंगर का भी अच्छी लेंथ में होना यहाँ पर दर्शाता है कि नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज भी काफी अच्छी रहेंगी। अब बात करते हैं इनकी शनि फिंगर की। यहाँ पर आप देख सकते हैं शनि फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है, कोई भी कमी इस फिंगर में नजर नहीं आ रही। थिकनेस में भी यह फिंगर काफी अच्छी नजर आ रही है, जिसकी वजह से ऐसे नेटिव काफी हार्ड वर्किंग नेचर के होते हैं। अपनी इसी मेहनती नेचर की वजह से लाइफ में काफी अच्छी तरक्की कर पाते हैं और साथ ही साथ डिसिप्लिन को और रूटीन को फॉलो करने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है। और आप देख सकते हैं इनकी मरकरी फिंगर बहुत ज्यादा लंबाई में नजर नहीं आ रही। यहाँ पर आपको ये फिंगर थोड़ी सी इस तरफ झुकी हुई भी मिल-, मिलेगी और साइज में अगर हम बात करें तो सूर्य फिंगर का जो टॉप फैलेंज है उससे नीचे रहती हुई यह फिंगर जो इंडिकेट करती है कि कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी सी वीकनेस रह सकती है। ऐसे नेटिव को कम्युनिकेट करते वक्त थोड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, थोड़ी सी नेचर जो होती है शाई टाइप की होती है, थोड़ा शर्मीला स्वभाव ऐसे व्यक्ति का रह सकता है। और अगर हम बात करें फिंगर्स की थिकनेस की, यहां से आप देख सकते हैं काफी थिक फिंगर्स हैं, जिसकी वजह से अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना इनके भीतर रहेगा। और अगर देखा जाए फिंगर्स के बीच में बनने वाले गैप्स की बात करें तो बहुत ज्यादा गैप्स नहीं है, बहुत हल्के गैप्स यहाँ पर, जिसकी वजह से थोड़ा खर्चीला स्वभाव तो रहेगा, लेकिन मनी मैनेजमेंट अच्छा रहता है ऐसे नेटिव का। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को और इनकी सभी रेखाओं को।
तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं कोई भी माउंट ज्यादा लो सेट नहीं है। मरकरी हल्का सा लो सेट है यहाँ पर, मरकरी फिंगर भी थोड़ी सी शॉर्ट साइज नजर आ रही है, जो कमी यहाँ पर रहेगी। लेकिन अगर हम देखें इनके सूर्य माउंट को, इनके शनि माउंट को और गुरु माउंट को, तीनों माउंट्स को काफी अच्छी स्पेस मिल पा रही है। बृहस्पति माउंट काफी प्रोमिनेंट है, लेकिन यहाँ पर एक तिल का चिन्ह आपको नजर आएगा। इस एरिया में तिल बन रहा है, यहाँ पर यह तिल का चिन्ह थोड़े से नेगेटिव प्रभाव भी देता है। नेटिव को प्रवास करना पड़ सकता है अगर कोई भी नेगेटिव चिन्ह बृहस्पति माउंट पर हो, फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुखों में कमी आ सकती है। और खास तौर पर गुरु माउंट के ऊपर इस तिल का होना दर्शाता है कि गुरु की तरफ से भी व्यक्ति को पूरा सहयोग नहीं मिल पाता। एजुकेशन में भी कई बार कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ता है जिनके बृहस्पति माउंट के ऊपर कोई भी नेगेटिव चिन्ह हो या तिल हो। तो ओवरऑल यहाँ पर बृहस्पति वीक नहीं है, बृहस्पति फिंगर की लंबाई अच्छी है, ये माउंट भी प्रोमिनेंट है और यहाँ पर आपको एक रेखा भी नजर आएगी नीचे से ऊपर की तरफ चलती हुई। इस तरह की रेखा इनके भी बृहस्पति माउंट के ऊपर होती है, इसको प्रोग्रेस लाइन का नाम दिया जाता है। ऐसी प्रोग्रेस लाइन अगर मौजूद हो तो नेटिव लाइफ में काफी अच्छी तरक्की कर पाता है, काफी अच्छी प्रोग्रेस ऐसे व्यक्ति की जिंदगी में रहती है। और अगर देखा जाए यहाँ पर एक आड़ी लाइन नजर आ रही होगी आपको कुछ इस तरह की। यह रेखा यहाँ पर कंप्लीट नहीं है, अगर कंप्लीट रेखा हो तो इस तरह से होती है। यह अगर पूरा एक यहाँ से लेकर यहाँ तक एक अर्ध चंद्रमा जैसी आकृति यहाँ पर बन जाए तो इसको हम रिंग ऑफ सोलोमन का नाम देते हैं, यानी कि गुरु वलय। गुरु वलय अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर बन रहा हो तो ऐसे व्यक्ति के भीतर थोड़ी वैराग्य की भावना रहती है, आइसोलेशन की फीलिंग रहती है, अकेलापन ऐसा व्यक्ति महसूस कर सकता है। लेकिन ऐसे नेटिव काफी ज्यादा स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, धर्म कर्म के काम करने वाले होते हैं, जिनके हाथ पर यह कंप्लीट गुरु वलय हो। यहाँ पर कंप्लीट नहीं है, मैं आपको एक बार दोबारा से बताना चाहूंगा, यहाँ पर यह अधूरा है, इसके प्रभाव रहेंगे लेकिन उतने ज्यादा स्ट्रांग नहीं रहेंगे जितने कंप्लीट गुरु वलय के होते हैं। इसके प्रभाव इस तरह से रहते हैं कि व्यक्ति काफी ज्यादा स्पिरिचुअल माइंडेड हो जाता है और धर्म कर्म के काम करने लगता है। खास तौर पर मिडल यानी कि 50 के आसपास की एज के बाद इसके प्रभाव और ज्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं और ऐसा व्यक्ति सोशल वर्कर टाइप की पर्सनैलिटी लिए रहता है। समाज सेवा करना, धर्म कर्म के काम करना, इन सब चीजों में रुचि व्यक्ति की ज्यादा हो सकती है। और यहाँ पर इस चिन्ह का होना यह भी इंडिकेट करता है कि नेटिव को मिडिल एज में पहुंचकर समाज में काफी अच्छा मान सम्मान और प्रतिष्ठा मिल सकती है। लेकिन यहाँ पर इस तिल के होने की वजह से थोड़ी नेगेटिविटी भी साथ ही रहेगी, लेकिन इस चिन्ह के पॉजिटिव रिजल्ट भी इनको मिलेंगे। अब बात करते हैं इनके शनि माउंट की। यह एरिया अगर आप देखोगे तो आपको ये दबता हुआ नजर आएगा। अगर हम इस एरिया के साथ कंपेयर करते हैं, यह बिल्कुल उठा हुआ माउंट है, लेकिन शनि माउंट अंदर की तरफ दब रहा है। यहाँ पर अच्छी चीज क्या है कि एक लंबी शनि रेखा इनके हाथ में मौजूद है। शनि माउंट का दबना व्यक्ति से मेहनत करवाता है। ऐसे व्यक्ति हार्डवर्किंग तो होते हैं, या दूसरे शब्दों में कहें कि ऐसे व्यक्ति को मेहनत लाइफ में करनी पड़ती है, अपने कंफर्ट जोन से निकलकर ऐसे व्यक्ति को काम करना पड़ता है। लेकिन अगर एक लंबी भाग्य रेखा हाथ में हो, आपको दिखाना चाहूंगा यहाँ पे, तब कुछ हद तक मेहनत कम हो जाती है। यहाँ पर इनके हाथ में काफी अच्छी भाग्य रेखा है जो इनको काफी सहयोग करेगी, लेकिन यह भाग्य रेखा भी एक समय पर आकर टूटती हुई नजर आ रही है। और जितनी यह रेखा डीप कट और डार्क होगी उतना इसका पॉजिटिव प्रभाव होगा। अब आप यहाँ पर देखोगे लगभग 35 और 36 के आसपास की एज में यह रेखा टूट रही है, तो यहाँ पर काफी दिक्कतें आ सकती हैं, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स का इनको सामना करना पड़ा होगा। और अगर हम आगे देखें तो यहाँ पर जो रेखाएं इस रेखा को काट रही हैं ये भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स को क्रिएट करती हैं। यह रेखा जितनी ज्यादा कटी फटी होगी, जितनी ज्यादा टूटी होगी, उतनी लाइफ में दिक्कतें आती हैं, फाइनेंशियल फाइनेंशियल प्रॉब्लम आती है, फाइनेंसेस से जुड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग 44 और 45 के आसपास की एज में एक रेखा इसको काट रही है, यहाँ पर दिक्कत आने की संभावना है। और उसके बाद यहाँ पर 53 के आसपास की एज में फिर से एक रेखा इस भाग्य रेखा को काट रही है। तो इन एजेस में थोड़ी सी दिक्कतें फाइनेंसेस से जुड़ी आ सकती हैं, लेकिन सबसे अच्छी चीज क्या है इनके हाथ में, यह रेखा इस एरिया में जहां पर मैं अभी ड्रॉ कर रहा हूं, यह बहुत डीप है, बहुत अच्छी रेखा है जो इंडिकेट करती है कि इनकी ओल्ड एज बहुत अच्छी रहेगी। ओल्ड एज में, लेटर एज में इन्हें एक जो इनका इनकम का सोर्स है वो बरकरार रहेगा और काफी कंफर्ट्स मिलेंगे, काफी जो लाइफ है वो अच्छी रहेगी, आरामदायक रहेगी। तो यहाँ पर ये सारे फायदे इनको इस रेखा के आगे चलकर मिलने वाले हैं। अब बात करते हैं इनके सूर्य माउंट की, तो यह एरिया आप देख सकते हो बहुत ज्यादा ना ही दबा हुआ है ना ही उठा हुआ, लेकिन यहाँ पर एक ट्रायंगल का चिन्ह बनता हुआ आपको नजर आएगा, कुछ इस तरह का एक ट्रायंगल जैसा चिन्ह। सूर्य माउंट के ऊपर अगर ट्रायंगल बने तो यह बहुत ही पॉजिटिव चिन्ह के तौर पे देखा जाता है। ऐसे व्यक्ति को लेटर एज में चलकर काफी लाभ मिलता है, समाज में काफी अच्छा मान सम्मान और जिसको हम कहते हैं पहचान ऐसे व्यक्ति की काफी अच्छी होती है जिनके हाथ पर यहाँ पर ट्रायंगल का चिन्ह बने, ऐसे व्यक्ति की पहचान सोसाइटी में काफी अच्छी हो जाती है। गवर्नमेंट की तरफ से भी लाभ मिलते हैं ऐसे व्यक्ति को और रिकॉग्निशन काफी अच्छी हो जाती है। लेकिन अगर इसी के साथ साथ एक लंबी रेखा भी हाथ में मौजूद हो, जैसे यहां से अगर कोई रेखा चलकर इस एरिया तक पहुंच रही होती कुछ इस तरह की, तब इसके जो लाभ है और ज्यादा हो जाते हैं और ऐसी छोटी एज से ही फेमस हो जाता है। लेकिन यहाँ पर यह रेखा नहीं है, सिर्फ ट्रायंगल है, तो इसका जो प्रभाव है वो ओल्ड एज में चलकर व्यक्ति को ज्यादा मिल पाता है। तो यहाँ पर लगभग 55 की एज के बाद से इन्हें बहुत अच्छी रिकॉग्निशन सोसाइटी में जरूर मिलने वाली है। आगे बात करते हैं इनके माउंट ऑफ़ मरकरी की। जैसे मैंने आपको बताया था कि यह माउंट थोड़ा सा लो सेट हो रहा है। अगर यह माउंट लो सेट हो जाए तो व्यक्ति थोड़ा सा शाही स्वभाव का होता है। लेकिन यहाँ पर एक चीज और अच्छी है कि यह जो माउंट है उभरा हुआ भी है, यह भी एरिया और इवन इनका बृहस्पति माउंट भी काफी उभरा हुआ है। तो ऐसे व्यक्ति अपनी इस नेचर के ऊपर काबू पा लेते हैं, बैलेंस कर लेते हैं, नॉलेज अच्छी होने की वजह से। तो यह जो शाई नेचर है इसके ऊपर इनका कंट्रोल हो सकता है और लाइफ में आगे बढ़ने की अपॉर्चुनिटीज इनको जरूर मिलेंगी। अब बात करते हैं इनकी हार्ट लाइन की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हार्ट लाइन कुछ इस तरह से इनके हाथ में काफी अच्छे से ऊपर की तरफ मुड़ती हुई नजर आ रही है। इस तरह की कर्वी हार्ट लाइन है जिसकी वजह से इमोशनल टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहने की संभावनाएँ रहती हैं। कोई भी मेजर इशू यहाँ पर हार्ट लाइन पे नजर नहीं आ रहा। और अगर देखा जाए तो आपको यहाँ पर एक इस तरह का चिन्ह बनता नजर आएगा। यह एक दो ट्रायंगल्स मिलकर हार्ट लाइन के ऊपर और नीचे जो चिन्ह बना रहे हैं, इसको हम प्रॉपर्टी एक्विजिशन का चिन्ह कहते हैं। ऐसे व्यक्ति अपनी जिंदगी में काफी अच्छी प्रॉपर्टी बनाने में भी कामयाब हो जाते हैं जिनके हाथ पर इस तरह का चिन्ह हो। ओवरऑल हार्ट लाइन पर किसी तरह की कोई नेगेटिव चिन्ह यहाँ पर नजर नहीं आ रहा। और इस तरह का स्क्वायर जब हार्ट लाइन पे बनता है तो यह कई बार व्यक्ति को प्रोटेक्ट करने का काम भी करता है। तो इस चिन्ह के होने की वजह से अगर कोई किसी तरह की दिक्कत इनको होती भी है हार्ट से संबंधित, तो वहां पर इनको यह चिन्ह प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा। लेकिन यहाँ पर कोई भी मेजर प्रॉब्लम होती हुई नजर नहीं आ रही। अब बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड की। यह रेखा आप देख सकते हैं काफी अच्छी लेंथ में है, बिल्कुल स्ट्रेट है। ऐसे व्यक्ति का माइंड काफी शार्प रहता है। और अगर हम बात करें यहाँ पर मनी ट्रायंगल, तो काफी हद तक मनी ट्रायंगल बन रहा है इन रेखाओं से मनी ट्रायंगल, लेकिन थोड़ा सा इस एरिया से मनी ट्रायंगल खुला हुआ, जिस वजह से थोड़े से खर्चे अधिक रह सकते हैं और धन के रुकने में थोड़ी सी दिक्कतें इनको आ सकती हैं। लेकिन ओवरऑल एक लंबी मस्तिष्क रेखा इनके हाथ में है, जिस वजह से यह बैलेंस कर पाएंगे और धन को किस तरह से मैनेज करके रखना है वो भी कला इनके भीतर रहेगी। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की। आप देख सकते हैं लाइफ की लाइन कुछ इस तरह से चलती हुई और ये रेखा बाहर की तरफ निकल रही है और आकर इनकी फेट लाइन के साथ मर्ज कर रही है। लंबी रेखा के रूप में यहाँ पर यह इनके हाथ में है, इसकी वजह से एज है इनकी जो लंबी रहेगी, लगभग 80 के आसपास की एज। और एक रेखा इनके हाथ में अंदर की तरफ नजर आ रही है, इस रेखा को कहा जाता है मंगल रेखा। अगर हाथ में मंगल रेखा भी मौजूद हो तो ऐसे व्यक्ति थोड़े एनर्जेटिक होते हैं, थोड़े से गुस्से वाला स्वभाव इनका हो सकता है। लेकिन मंगल रेखा होने की वजह से ऐसे व्यक्ति को प्रॉपर्टी का सुख मिलता है। ऐसे व्यक्ति अपनी लाइफ में काफी अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में कामयाब रहते हैं। वीनस माउंट के ऊपर ऐसी बहुत सारी रेखाओं का होना मैरिड लाइफ के लिए अच्छा नहीं माना जाता, ये एक अच्छा संकेत नहीं होता। फैमिली से जुड़ी दिक्कतें, फैमिली से जुड़ी वरीज ऐसे व्यक्ति को परेशान कर सकती हैं। मैरिड लाइफ में डिस्टर्बेंसेज आने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। और अगर हम बात करें इनके चंद्र माउंट की, तो चंद्र माउंट के ऊपर कोई भी नेगेटिव चिन्ह यहाँ पर बनता हुआ नजर नहीं आ रहा। माइंड लाइन बिल्कुल स्ट्रेट है, जिस वजह से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये जो छोटी-छोटी रेखाएँ हैं इनकी वजह से थोड़ा स्ट्रेस रहने की संभावनाएँ हैं। ये जो राहु रेखाएँ दिखाई दे रही हैं इनकी वजह से जीवन में थोड़ा तनाव रह सकता है, लेकिन ओवरऑल माइंड की लाइन और इनका जो माउंट ऑफ मून है ये काफी अच्छे नजर आ रहे हैं। दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो उनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।